हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग टी टाइम के लिए दो तरह का केक बनाएंगे, चॉकलेट स्पॉन्ज केक और एक टूटी फ्रूटी स्पॉन्ज केक। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल रुई के जैसा, और ऐसा सॉफ्ट केक शायद आपने पहले नहीं बनाया होगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग इसको चूल्हे पर ही बनाएंगे, बिना किसी ओवन के, बिना एग के, और इतना ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी कि बच्चे और बड़े सभी को आप टी टाइम में ये बना करके दीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। चलिए हम लोग शुरू करेंगे सबसे पहले ये chocolate cake से। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है। प्रीमिक्स भी बनाना सीखेंगे, केक भी बनाना सीखेंगे। जिन दोस्तों को केक बनाने में प्रॉब्लम होती है, इस वीडियो को पूरी देखिए दोस्तों, आप परफेक्ट स्पॉन्ज बनाना सीख जाएंगे और घर पर ही आप इजीली प्रीमिक्स भी बना पाएंगे।
तो सबसे पहले तो हमने सात इंच का एक टिन ले लिया है केक मोल्ड, उसमें मैंने पहले तेल लगा दिया और उसके बाद एक पार्चमेंट पेपर को कट करके यहाँ देखिए बिछा दिया है। फ्रेंड्स, इसे हम लोग अभी साइड रखते हैं, ठीक है। तो सात इंच का टिन है मेरा चौड़ाई में। यहाँ पे मैं मैदा यूज़ करने जा रही हूँ। मैदा की जगह आप आटा भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो आधा आटा और आधा मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है कि आप किस चीज़ के साथ बनाना चाह रहे हैं, आटा, मैदा या मिक्स करके दोनों को। तो यहाँ पर मैं पूरा मैदा ले रही हूँ और इस कप में अगर मैं माप में बताऊँ तो 150 ग्राम के लगभग मैंने यहाँ ले लिया है। ये रहा मैदा, आप यहाँ कटोरे के इस्तेमाल से भी बना सकते हैं, लेकिन माप मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पे चीनी ले लेंगे, पिसी हुई चीनी है और ये तीन चौथाई कप मैं ले रही हूँ सेम कप से। तो अगर कटोरा इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसी कटोरा से तीन चौथाई कटोरा ले सकते हैं। चीनी कम खाते हैं तो वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी सॉरी छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर लेंगे और आधी छोटी चम्मच हम लोग बेकिंग सोडा लेंगे। और इस बात का ध्यान रखिए कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर आपका सही कंडीशन में हो, नहीं तो आपका केक ठीक से फूलेगा नहीं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग विकफील्ड का ये कोको पाउडर ले रहे हैं क्योंकि हमें chocolate cake बनाना है और प्रीमिक्स हम खुद से ही तैयार कर रहे हैं, हमारा ख़रीदा हुआ प्रीमिक्स नहीं है, इसीलिए आप सीख सकते हैं यहाँ प्रीमिक्स कैसे बना रहे हैं। तो हम लोग कोको पाउडर एक चौथाई कप सेम कप से ले लिए हैं। अब यहाँ पर हम लोग मिल्क पाउडर, ये दस रुपये का पाउच मेरे हाथ में है, तो दस रुपये के पाउच को पूरा हम लोग इसमें डाल देंगे। आप दूसरा किसी भी अच्छी कंपनी का मिल्क पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके एरिया में आपको मिल जाता है। अब इन सब इंग्रेडिएंट्स को हमें छान लेना है ताकि हमारा केक बहुत ही फ्लफ़ी बने, फूला फूला बने। तो इसमें एयर आ जाएगी और केक हमारा बहुत अच्छा फूला फूला बनता है इसे छान लेने से। तो ये मैं प्रीमिक्स बनाना भी बतला रही हूँ आपको। देखिए, इसको हम लोग पूरा मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट्स का ये प्रीमिक्स जो कि चॉकलेट प्रीमिक्स है बन के रेडी हो चुका है। अब आप इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में एक महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपकी इच्छा करे आप छान लीजिए एक बार फिर से बनाने के टाइम पर। अगर आपको कुछ दिन बाद बनाना है तो निकाल के एक बार ज़रूर छान लीजिए और फिर आप स्पॉन्ज बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मुझे तो बनाना है इसलिए मैं आपको अब इसको बना के भी दिखला दे रही हूँ। तो प्रीमिक्स तैयार करके आप ऐसे रख सकते हैं और जब प्रीमिक्स तैयार करके कुछ दिन बाद बनाने जा रहे हैं आप तो उसमें देखिए आपको क्या-क्या चीज़ मिलाना है। ये प्रीमिक्स हुआ और अभी मैं दिखला रही हूँ मैं बनाऊँगी किसमें। तो बिना ओवन के बना रहे हैं तो यहाँ पर एक भारी एल्युमिनियम की कढ़ाई ले लिया है और एक वायर रैक ले लिया है। तो फ्रेंड्स आप माइक्रोवेव ओवन में भी बना सकते हैं। माइक्रोवेव ओवन के इस्तेमाल से स्पॉन्ज कितना देर में तैयार होगा तो वो वीडियो भी है चैनल पर, लेकिन वो प्रीमिक्स से मैंने बनाया था। यहाँ पर भी आप 160 डिग्री सेल्सियस 30 से लेके 35 मिनट के लिए बेक कर सकते हैं।
पे।
और मैंने हमेशा देखा है कि 160 डिग्री सेल्सियस पे cake बहुत ज़्यादा स्पॉन्ज, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार होता है। तो मेरी इस वीडियो को जाके ज़रूर देखिए, इसमें मैंने प्रीमिक्स के साथ आपको स्पॉन्ज बनाना बतलाया है। और मेरे माइक्रोवेव से जुड़ी और भी वीडियोज़ है, जैसे चॉकलेट गार्निश कैसे बनाएंगे, चॉकलेट को मेल्ट कैसे किया जाता है माइक्रोवेव में, तो ये वाली वीडियो सब आप देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम लोग एक कढ़ाई लिए हैं, एक वायर रैक लिए हैं और कढ़ाई में हम लोग एक छोटा कप, छोटा कप मतलब वही चाय पीने का ही कप है, एक कप पानी हमने डाल दिया है। और इसको हम लोग अभी वायर रैक रख करके इसको हम लोग अभी चूल्हे पे चढ़ा देंगे। एल्युमिनियम की भारी कढ़ाई मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है, कोई भी भारी बर्तन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग इसको चूल्हे पे अभी चढ़ा रहे हैं। और फ्रेंड्स अभी फ्लेम को हम लोग लो कर देते हैं क्योंकि अभी cake का बैटर बनाना बचा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा प्रीमिक्स है जो हमने होममेड बनाया है और इसमें चार बड़े चम्मच हम लोग रिफाइंड तेल डाल रहे हैं। तो यहाँ पे विदाउट किसी फ्लेवर वाला हम लोग को तेल डालना है जिससे कि cake में कोई भी फ्लेवर नहीं आए। और यहाँ पर आप मेल्टेड बटर भी डाल सकते हैं, अनसॉल्टेड वाला ज़्यादा अच्छा लगेगा अगर आप मेल्टेड बटर यहाँ यूज़ करते हैं। तो चार बड़े चम्मच तेल डाल दिया। यहाँ पर हम लोग ये वनीला वाला एसेंस भी डाल रहे हैं। तो आप बिना एसेंस के भी यहाँ बना सकते हैं क्योंकि चॉकलेट का के, जब cake बन रहा है तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि आप वनीला एसेंस डालें, लेकिन यहाँ मैं कुछ ड्रॉप्स डाल दे रही हूँ। इस बार मैं डाल रही हूँ, पिछले बार मैंने नहीं डाला था। और देखिए यहाँ पर हम लोग अब दूध डाल रहे हैं जो कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे है और वही वाला मेरे हाथ में कप है, चाय पीने वाला ही कप है, तो नाप नाप के मैं डाल रही हूँ। पूरा एक कप अभी यहाँ डाल दिया है, लेकिन इतना में नहीं होगा, थोड़ा सा दूध और चाहिए तो आधा कप और डाल दिया है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से तो आपको नहीं बताऊंगी कि कितना आपको दूध डालना है, आप बैटर देखिए उसी हिसाब से आप दूध मिलाइएगा क्योंकि आपको बैटर को बहुत पतला नहीं करना है, ठीक है। बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो अभी आप कंसिस्टेंसी देखिए और उसी हिसाब से आप दूध ऐड करके बनाइएगा। ये देखिए कुछ इस तरह का हमारा बैटर होना चाहिए। और उसके बाद अब बैटर तो हमारा तैयार है, एंड में हमें डालना है विनेगर क्योंकि हम लोग विदाउट एग बना रहे हैं तो इसको फुलाना भी है हमें। तो एक छोटी चम्मच वाइट विनेगर डाल दिया है। और अभी आप देखिए विनेगर डालते ही ये कैसे कलर चेंज हो गया, वाइट जैसा होने लग गया। इसलिए क्योंकि बेकिंग सोडा जो हमने डाला है उसके साथ तुरंत ही ये रिएक्ट करता है और ये मतलब हमारे बैटर को जो है ना फोम जैसा बनाना शुरू कर देता है ताकि हमारा cake जो है फूले। और बेकिंग पाउडर जो है वो गर्मी के साथ रिएक्ट करता है, वो जब गर्मी मिलेगी ना cake को तो वो फूल फुलाने का काम करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने डाल दिया है बैटर को, अच्छे से एडजस्ट कर लिया है इस तरह से।
और अब देखिए पानी में बुलबुला आने लग गया, पानी बॉयल होने लग गया है। तो इसमें करना ये है कि ये बस मोल्ड को हम लोग को रख देना है। और यही है सीक्रेट तरीका जिससे हमारा cake बनेगा बिल्कुल रुई जैसा सॉफ्ट, कहीं से भी ड्राइनेस आपको नहीं लगेगा। फ्रेंड्स, इसको बिल्कुल लो फ्लेम में हम लोग को अभी बेक करना है। चूल्हा का बड़ा वाला बर्नर जो होता है ना, बड़ा वाला, उसमें मैंने चढ़ाया धीमे धीमे फ्लेम में। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ऐसा ढक्कन लगाएंगे ताकि कहीं से भी गर्मी नहीं निकल जाए। और उसके बाद हमने 35 मिनट बेक किया ढक करके। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखिए 35 मिनट के बाद आपका cake बन के रेडी हो जाएगा। जब आप पानी डाल के बनाते हैं ना, एक कप पानी, वो बाद वो तो सूख गया था पानी कुछ देर के बाद, और उसके बाद ये सूखा सूखा ही मतलब बेक हुआ है। लेकिन देखिए पैंतीस, पैंतीस मिनट के बाद ही हमारा cake देखिए कितना अच्छा से बेक हो चुका है। और इसकी पहचान ये है कि जब मैं इसे उंगली से दबा रही हूँ तो ये दब नहीं रहा, वापस वापस से देखिए अपना शेप को होल्ड कर ले रहा है। और इसी से पता चलता है cake बेक हो चुका है। और सॉफ्टनेस देखिए बिल्कुल रुई के जैसा सॉफ्ट है। तो फ्रेंड्स, अगर आप फिर भी अच्छे से चेक करना चाह रहे हैं, एक टूथपिक डाल के देख सकते हैं, चाकू भी डाल के देख सकते हैं, लेकिन इस तरीके से चेक करिएगा पता चल जाता है कि cake बेक हो चुका है। अगर कच्चा होता तो धंस जाता वो, लेकिन देखिए इतनी बार दबाया लेकिन ये नहीं दबा, बल्कि अपना उसी शेप में है। और अब हम लोग इसको मोल्ड से बाहर निकालेंगे और इसको हम लोग मोल्ड से देखिए इजीली ये निकल आएगा। नीचे में पेपर ज़रूर बिछा लीजिएगा, बहुत लोगों को दिक्कत हो जाता है, बोलते हैं कि नहीं निकल पाया हमारा cake, तो इस तरह से बिछा लीजिएगा तो टेंशन फ्री हो जाइएगा। ये देखिए पार्चमेंट पेपर हटा दिया है, cake में सॉफ्टनेस देखिए कितना आया है। और इस सीक्रेट तरीके से आप भी जब स्पॉन्ज तैयार करिएगा ऐसे ही सॉफ्ट cake बन के आपका रेडी होगा, कहीं से भी ड्राइनेस नहीं आएगा cake में। तो फ्रेंड्स, बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही है cake बनाने में, तो आप ना स्टेप बाय स्टेप सही से फॉलो करिए, आपका भी cake ऐसे ही बन के रेडी होगा। और एक दो बार ट्राई करिए, कई बार ऐसा होता है ट्राई करने के बाद सही बनना स्टार्ट हो जाता है, एक दो ट्राई लेता ही है और कई बार एक बार में भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा cake कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, रुई के जैसा बिल्कुल सॉफ्ट cake है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बना था। ऊपर से भी देखिए, साइड से भी देखिए, हर जगह से बिल्कुल स्पॉन्ज के जैसा ही लग रहा है, इधर से भी पूरा सॉफ्ट है। तो ये cake आप इस तरह से सर्व कर सकते हैं, कट करके चाय चाय के साथ आप दीजिए, बड़ों को और बच्चों को सबको पसंद आएगा।
और अब बनाएंगे ये super soft tutti fruiti cake, तो चलिए इसको भी बनाना सीखते हैं।
यहाँ पर एक cake टिन हम लोग ले लिए हैं जिस जो कि सात इंच का है चौड़ाई में। और यहाँ पर हम लोग इसमें पहले तेल लगा लेते हैं अच्छे से, और तेल लगाने के बाद इसमें हम लोग एक पार्चमेंट पेपर को यहाँ रख लेते हैं। बिल्कुल गोलाई में, इसी गोलाई में कटा हुआ है, माप करके काट लिया था। और पार्चमेंट पेपर को थोड़ा साइड में भी हम लोग लगा रहे हैं और इस तरह से ना स्टिक हो जाएगा, क्योंकि हम लोग तेल लगाए हैं इसलिए बहुत अच्छे से स्टिक भी हो जाएगा।
और बहुत अच्छे से cake टिन को तैयार करके हम लोग इसको अब साइड में रख देंगे। यहाँ थोड़ा सा बचा हुआ है, इसमें भी लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको अभी साइड में रखें और अब हम लोग चलते हैं अपना cake का बैटर तैयार करने के लिए। तो छानने के लिए एक छन्नी को ले लेंगे, बोल को ले लेंगे और इसमें हम लोग ना जो प्रीमिक्स बनाने जा रहे हैं, homemade Premix बनाने जा रहे हैं, बहुत ही ईजिली आप प्रीमिक्स को बना सकते हैं और स्टोर करके भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ मैदा एक कप मैंने ले लिया है और माप में मैं अगर बताऊँ तो मैदा का वेट 147 ग्राम है, क्योंकि कप का वेट भी उसमें है। फ्रेंड्स, इसमें मैंने टेयर करके हटाया नहीं था कप का वेट, तो पूरा 180 ग्राम आ रहा है। तो 33 ग्राम हमारा कप का वेट है, तो 147 ग्राम हमारा यहाँ मैदा का वेट हो गया। ठीक है, तो मैदा हमने इस तरह से माप के ले लिया है। और क्योंकि मेरे जो भी फ्रेंड्स हैं वो ग्राम में भी पूछते हैं कि आप ज़रूर बतलाया करिए, उनको आसान हो जाता है, तो इसलिए। और यहाँ पर अब मैं cake कप के वेट को हटा चुकी हूँ और यहाँ हम लोग ग्राम में चीनी को भी माप रहे हैं। तो ये पाउडर शुगर मैं यहाँ ले रही हूँ। यहाँ हमारा पाउडर शुगर जो है कम से कम 112 ग्राम है, तो ये हो चुका है और इसको भी हम लोग यहाँ डाल देंगे। तो तीन चौथाई कप था, कप के माप से अगर देखा जाए तो। और इस चीनी को और मैदा को यहाँ थोड़ा छान ले रहे हैं क्योंकि ये जाली हमारा पूरा भर गया है। तो इसमें हम लोग बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा जो डालना है वो बाद में डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने छान लिया है बहुत अच्छे से। छान लेने से क्या होता है, हमारा cake फूला फूला बनता है। दो चम्मच हरी वाली, दो चम्मच लाल वाली और दो चम्मच पीली वाली टूटी फ्रूटी डाल रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ मिक्स वाली भी डाल सकते हैं जिसमें सारा कलर मिक्स होता है। और अभी इसी तरह से मैं हम लोग इसको मिला ले रहे हैं। देखिए, मिला लेने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं। जब भी आप इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करें तो देखिएगा कि सही कंडीशन में हो, पुराना ना हो गया हो, ज़्यादा काम करता हो। यहाँ तीन चौथाई चम्मच हम लोग वेनिला एसेंस को भी डाल दे रहे हैं और यहाँ पर हम लोग तेल को डाल दे रहे हैं जो कि है चार बड़े चम्मच। रिफाइंड ऑयल की जगह आप मेल्टेड बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन उसमें देखिएगा सॉल्टेड ना हो बटर। यहाँ पर अमूल्या वाला जो पैकेट आता है ना, पाउडर वाला, उसको दो पैकेट में यहाँ डालूंगी, मतलब कि पाँच पाँच रुपए का था इसलिए दो पैकेट डाल दिया। पिछले बार दस रुपए का एक पूरा डाला था, तो दस रुपए का एक पूरा डाल दीजिए। आप चाहें तो कोई दूसरा मिल्क पाउडर भी अच्छी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग डाल रहे हैं दूध को और नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर हम लोग का यहाँ दूध है, गर्म नहीं है, ठीक है, और बहुत ठंडा भी नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग देखिए मिला लिए अच्छे से, टेस्ट करके देख लिया। चीनी आपको ज़्यादा लगेगा तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं, मुझे बिल्कुल सही लग रहा है। फ्रेंड्स, अब देखिए जो मैं आपको बता रही थी कि बहुत सॉफ्ट हमें बनाने जा रहे हैं इस cake को। तो देखिए एक छोटा कप जो कि चाय का कप होता है, उससे मैंने कढ़ाई में पानी को डाल दिया है और चूल्हा मेरा देखिए जला हुआ है। इसमें एक वायर रैक रख देंगे और वायर रैक के ऊपर हम लोग यहाँ cake टिन रखेंगे। तो पानी को भी हम लोग गर्म होने देते हैं और तब तक हम जो हमारा लास्ट वाला जो हमें डालना है वो है जैसे विनेगर, उसको हम लोग इसमें डाल लेते हैं। विनेगर डालने के बाद ज़्यादा देर इसको नहीं छोड़ना है, इसलिए मैंने पानी चढ़ा दिया। देखिए यहाँ पानी में बुलबुला आने लग गया, मतलब पानी गर्म हो गया, कढ़ाई गर्म हो गई हमारी। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि एक छोटा चम्मच विनेगर डालेंगे, वाइट विनेगर, क्योंकि देखिए हम लोग एग इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं यहाँ, इसीलिए विनेगर और सोडा ही और बेकिंग पाउडर ये सब मिल के हमारा cake को अच्छा स्पॉन्जी बनाएगा। तो इसको बहुत जल्दी जल्दी मिला के हम लोग को ज़्यादा देर नहीं करना है, cake टिन में डाल देना है, वरना फोम जैसा बन जाएगा, क्योंकि विनेगर और बेकिंग सोडा एक साथ रिएक्ट करने लग जाता है मिलने के बाद। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग इसको देखिए cake टिन में डाल देंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, ठीक है। पतला होगा तो टूटी फ्रूटी नीचे बैठ जाएगी, गाढ़ा होगा तो हार्ड बनेगा cake, अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पर देखिए हम लोग टूटी फ्रूटी थोड़ा ऊपर से छिड़क दे रहे हैं, तीनों रंग की टूटी फ्रूटी यहाँ पे बहुत सुंदर लगेगा इसको डालने से। और अब देखिए हमारा पानी भी यहाँ गर्म हो रहा है, देखिए बुलबुला निकल रहा है इसमें से, और कढ़ाई भी गर्म है। बस हम लोग को इसमें रख देना है और इसको हम लोग को किसी ढक्कन से अभी ढक देना है और बिल्कुल आधे घंटे तक इसको आपको नहीं खोलना है। लो कर दीजिएगा फ्लेम को, आधे घंटे तक बिल्कुल मत खोलिएगा। आधे घंटे के बाद एक बार चेक करने के लिए आप खोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो है आज हमारा इस भाप में हमारा बनेगा। और एक कप ही मैंने पानी को डाला, ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला क्योंकि मैं पूरा केक बेक होने तक पानी इसमें रखना नहीं चाहती थी, बस एक कप। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए मैंने आधे घंटे के बाद खोला था तो cake जो था अंदर से थोड़ा कच्चा था, इसीलिए मैंने इसको फिर से ढक्कन लगा दिया। अंदर से ही गीला गीला नज़र आ रहा था क्योंकि बीच में क्रैक्स जो आया है, क्रैक आया है ना, उसी से दिखलाई दे रहा था। इसको हम लोग अच्छे से फिर से ढक देंगे, धीमे फ्लेम में ही रहने देंगे। 45 से 50 मिनट में आपका केक बेक हो जाता है। मेरा 45 मिनट लग गया था। फ्रेंड्स केक ठंडा हो गया है, किसी कपड़े से ढक के ठंडा कर लीजिएगा। और अब देखिए मैं इसे मोल्ड से बाहर निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो तरीका मैं आज आपको बतलाई, ये तरीका से आप ज़रूर बना करके देखिएगा अपना cake को, और इतना ज़्यादा रुई जैसा सॉफ्ट केक आपका बन के रेडी होगा कि आप भी बोलिएगा कि सही में क्या cake बना है। तो ये जो cake है देखिए सामने से कितना सॉफ्ट है। और पता है ये क्यों हुआ, क्योंकि जो हमने पानी डाला था ना वो अंदर में भाप को बनाया और भाप में ये ना बहुत देर तक भाप में ही था और इस वजह से इसमें ड्राइनेस नहीं आ पाया। और उसके बाद जब सूख गया पानी तो उसके बाद हल्का सा ये गोल्डन कलर भी हो गया इसका और बहुत अच्छे से केक रेडी हो गया। तो बहुत पानी नहीं डालना है, बस एक कप ही डालिएगा ना तो आपका ये हो जाता है cake. और देखिए कलर देखिए क्या गोल्डन सुंदर सा कलर आया इसके ऊपर। और इस तरह से ना आप बना करके देखिएगा कितना सॉफ्ट केक बनता है। मैं गारंटी देती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगा और आप सच में बोलिएगा कि सच में बहुत सॉफ्ट बना। तो फ्रेंड्स यही है एक बहुत ही स्पेशल सा ट्रिक जो आज मैं आपको बतलाई और ये बहुत अच्छा मतलब कि रिज़ल्ट दिया। इस ट्रिक को आज आजमाया और बनाया बिल्कुल सॉफ्ट सा cake. तो आप भी इस इस ट्रिक को आप भी यूज़ करिए और अपने cake को बनाइए, बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी।
और इस तरह से दो तरह का cake, चॉकलेट और ये टूटी फ्रूटी, तो दोनों ही cake को ज़रूर ट्राई करिए। टी टाइम में बहुत अच्छा रहेगा। बाहर का प्रीमिक्स खाने से अच्छा है कि घर में ही बनाया हुआ प्रीमिक्स इस्तेमाल किया जाए, जो कि हेल्दी भी होगा बाहर के मुकाबले। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई हो आज की ये वीडियो दोनों ही cake की। तो चलिए जुड़े रहिए और जो दोस्त मेरे नए हैं वो भी जुड़ जाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.